देखिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग bihar deled entrance exam में कल इवनिंग शिफ्ट में एंड आज मॉर्निंग शिफ्ट में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं। इस वीडियो के लास्ट में दोस्तों मैं आपको इंग्लिश के क्वेश्चंस भी बताने वाला हूं, सो प्लीज इस वीडियो को गाइस आप लोग एंड तक देखिएगा और जो क्वेश्चंस मैं आपको करवा रहा हूं इसे आप लोग ध्यान से समझिएगा, ठीक ना। एक से दो बार हम क्वेश्चंस को रिपीट करेंगे और आपके माइंड में सेट कर देंगे। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? दोस्तों राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र भारत के उपराष्ट्रपति को सौंपता है। और अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों कि राज्यसभा का सभापति कौन होता है, तो आपको बताना है भारत के उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सभापति होता है। बांधों को आधुनिक भारत का मंदिर किसने कहा था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। दोस्तों पंडित जवाहरलाल नेहरू ये भारत के प्रथम विदेश मंत्री थे, ठीक ना, प्रधानमंत्री तो थे ही और विदेश मंत्री भी रहे थे। आगे बढ़ते हैं, इन्होंने दोस्तों चीन के साथ जो है ना पंचशील समझौता किया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? दोस्तों भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना भाखड़ा नांगल परियोजना है। भाखड़ा नांगल परियोजना है। भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर बना हुआ है? तो दोस्तों ये सतलज नदी पर बना है। भाखड़ा नागला नागल परियोजना जो है ये सतलज नदी पर बना है। आगे बढ़ते हैं, सलाल जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो ये दोस्तों जम्मू कश्मीर में स्थित है। सलाल जल विद्युत परियोजना जो है ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। दोस्तों सलाल परियोजना किस नदी पर बना है? तो सलाल परियोजना जो है दोस्तों ये चिनाब नदी पर बना है। सलाल विद्युत परियोजना ये चिनाब नदी पर बना है। आगे बढ़ते हैं, हीराकुंड बांध किस नदी पर बना है? दोस्तों हीराकुंड बांध महानदी पर बना है जो कि ओडिशा में स्थित है। दोस्तों हीराकुंड बांध जो है महानदी पर बना है और ये ओडिशा में स्थित है। बांस ड्रिप सिंचाई प्रणाली कहाँ की जाती है? दोस्तों बांस ड्रिप सिंचाई प्रणाली की ये जो तकनीक है ना ये मेघालय में विकसित की गई है, तो ये मेघालय में की जाती है, याद कर लीजिएगा। बिहार और उत्तर प्रदेश की संयुक्त नदी घाटी परियोजना कौन सी है? तो ये है दोस्तों गंडक परियोजना, जो कि बिहार की सबसे बड़ी सिंचाई परियोजना है। गंडक परियोजना बिहार की सबसे बड़ी सिंचाई सिंचाई परियोजना है जो कि बिहार और उत्तर प्रदेश की संयुक्त नदी घाटी परियोजना है। I hope आप लोग समझे होंगे। ठीक है, वर्तमान में संघ सूची में कितने विषय है? दोस्तों वर्तमान में संघ सूची में सौ विषय है, ठीक ना। सबसे ज्यादा जो विषय है ये संघ सूची में है। आगे बढ़ते हैं, किस समिति की सिफारिश पर नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया था? दोस्तों स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर वर्ष 1976 में संविधान के बयालीसवें संशोधन के द्वारा जो है मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान में जोड़ा गया था। स्टार्टिंग में दोस्तों भारतीय संविधान में जो है ना कुल दस मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे। उसके बाद दोस्तों सन दो हज़ार दो में छियासीवां संविधान संशोधन के द्वारा ग्यारह मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया, सॉरी ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य, क्योंकि दस, दस जो मौलिक कर्तव्य है वो जो कि उन्नीस सौ छिहत्तर में ही जोड़ दिया गया था। तो ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जो है छियासवें संविधान संशोधन के द्वारा सन दो हज़ार दो में जोड़ा गया था। अब एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है दोस्तों कि ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य कौन सा है? तो six to four, six to fourteen years तक के बच्चों को जो है ना शिक्षा प्रोवाइड कराना ये माता पिता की भी जिम्मेदारी होगी, उनकी कर्तव्य होगी और ये इसे मौलिक अधिकार के अंतर्गत भी रखा गया है। I hope आप लोग समझे होंगे। राज्य सूची में कुल कितने विषय हैं दोस्तों? राज्य सूची में जो है ना कुल इकसठ विषय है। सबसे ज्यादा विषय संघ सूची में, उसके बाद राज्य सूची, उसके बाद समवर्ती सूची। समवर्ती सूची में कुल बावन विषय है, वर्तमान में हम बात कर रहे हैं, ठीक ना। नर्मदा बचाओ आंदोलन के प्रमुख नेता कौन थे? महेंद्र सिंह टिकैत और मेघा पाटेकर। महेंद्र सिंह टिकैत और मेघा पाटेकर। ताड़ी विरोधी आंदोलन के प्रणेता कौन थे? नामदेव ढसाल थे। नामदेव ढसाल थे। संपूर्ण क्रांति का लक्ष्य क्या था? सच्चे लोकतंत्र की स्थापना करना। अगर आपसे पूछा जाए कि संपूर्ण क्रांति का आह्वान किसने किया था, तो आपातकाल के दौरान दोस्तों जयप्रकाश नारायण ने किया था, जिसे जेपी के नाम से भी जाना जाता है, जिसे लोकनायक के नाम से भी जाना जाता है। I hope आप लोग समझे होंगे कि संविधान संशोधन के द्वारा विधायिका के कार्यकाल को पांच वर्ष से बढ़ाकर छह वर्ष कर दिया गया था। तो ये दोस्तों इंदिरा गांधी ने अपने कार्यकाल में जो है आपातकाल के दौरान किया था। केंद्रीय विधायिका मतलब इसका मतलब है संसद, संसद के कार्यकाल को पांच से बढ़ाकर छह वर्ष कर दिया गया था, ठीक ना। कांग्रेस फॉर डेमोक्रेसी पार्टी किसने स्थापित की? तो बाबू जगजीवन राम ने किया था कांग्रेस फॉर डेमोक्रेसी पार्टी की स्थापना। और हाँ, आप लोग इंग्लिश के क्वेश्चंस करके जाइएगा, इस वीडियो के लास्ट में मैंने करवाया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन 1977 में, ठीक ना, मतलब कि तीसरा जो आपातकाल लगा था 25 जून 1975 को, उसके मतलब एक या दो साल बाद दोस्तों 1977 में जो है ना आपातकाल की जांच के लिए किस आयोग का गठन किया गया था? तो आपातकाल के दौरान जो है ना की गई ज्यादतियां की जांच के लिए शाह आयोग का गठन किया गया था। शाह आयोग का गठन किया गया था। मानव मस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र कौन सा होता है? तो देखो गाइस, हमारे मस्तिष्क का जो सबसे बड़ा वाला भाग होता है ना, ये होता है सेरेब्रम, और एक होता है सबसे छोटा वाला भाग जिसे लघु मस्तिष्क भी कहा जाता है और उसे इंग्लिश में सेरिबेलम कहते हैं। सेरिबेलम, बा और ला और यू और एम आता है और इसमें बी आर एम आता है, आर ई एम आता है। ध्यान रखिएगा, सबसे बड़ा मस्तिष्क जो है हमारा यह है सेरिब्रम, जिसे परम मस्तिष्क भी कहते हैं, और ये बुद्धि का केंद्र है, सोचने समझने निर्णय लेने का केंद्र है, ठीक ना। और जो लघु मस्तिष्क है वो हमारे संतुलन बनाए रखने का कार्य करता है, ठीक ना, लघु मस्तिष्क। I hope आप लोग समझे होंगे। लाउड स्पीकर में ऊर्जा परिवर्तन होता है, तो ये दोस्तों ध्वनि को जो है ना लाउड स्पीकर विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित कर देता है। I hope आप लोग समझे होंगे। ओम का नियम किनके बीच संबंध का वर्णन करता है? तो देखो गाइस, ओम का जो नियम है ना ये विभवांतर, ठीक ना, विभवांतर को इंग्लिश में क्या कहते हैं? पोटेंशियल डिफरेंस कहते हैं, ठीक ना, वोल्टेज भी कहते हैं। तो वोल्टेज मतलब विभवांतर और विद्युत धारा के बीच संबंध का वर्णन करता है। ओम का जो नियम है ये विभवांतर और विद्युत धारा के बीच संबंध का वर्णन करता है, और इसका सूत्र जो है ये V voltage is equal to electricity, I को करंट कहते हैं और आर को रेजिस्टेंस कहते हैं। तो ये फॉर्मूला है। अब एक क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाता है कि कौन सा सूत्र सही है, तो देखिए यहाँ पर V is equal to I जो है ना, करंट R के साथ गुना हो रहा है, तो आप इसको चेंज भी कर सकते हो। जैसे I आप यहीं पे रहने दोगे और R इधर गुना हो रहा है तो इधर आकर भाग में हो जाएगा, और इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो। तो फॉर्मूला सारा चेंज करके देख लीजिएगा और जो ऑप्शन गलत होगा वो आपको बता देना है। अष्टक का नियम किसने प्रतिपादित किया था? न्यूलैंड्स ने दोस्तों अष्टक का नियम दिया था। और अष्टक का नियम कौन से तत्व तक लागू होता है? तो ये दोस्तों कैल्शियम तत्व तक लागू होता है। पूछे गए क्वेश्चन है, ठीक ना। अगर आपसे पूछा जाए कि त्रिक का नियम किसने दिया था तो डोबरेनर ने दिया था। आगे बढ़ते हैं, किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? दोस्तों विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है और इसका रासायनिक नाम होता है साइनोकोबालामिन। न्यूटन के प्रथम गति नियम को क्या कहा जाता है? तो जड़त्व का नियम कहा जाता है। न्यूटन की गति के प्रथम नियम को जड़त्व का नियम कहा जाता है और इसका प्रतिपादन जो है ये गैलीलियो ने किया था। त्वरण का मात्रक होता है, देखो गाइस अगर आपसे मैं पूछूं कि इनमें कौन सा त्वरण का मात्रक नहीं है, तब आपको बताना है ये किलोमीटर, सॉरी ये गलत है, मतलब अगर इसको इस तरीके से बनाएं तो किलोमीटर पर सेकेंड ये गलत है। क्यों? क्योंकि देखो त्वरण के मात्रक में जो है ना लास्ट में सेंटीमीटर स्क्वायर आता है, तो ये तीनों जो है ना त्वरण का मात्रक है, ध्यान में रखिएगा ये तीनों, क्योंकि आपको पता है दोस्तों किलोमीटर को आप मीटर में भी चेंज कर सकते हो, ठीक ना, और मीटर को आप सेंटीमीटर में भी चेंज कर सकते हो गुना भाग करके, ये तो पता है आपको, ठीक ना। तो त्वरण का मात्रक में लास्ट में पर सेकंड स्क्वायर आना जरूरी है। अब यहाँ पर किलोमीटर भी आ सकता है या फिर यहाँ पर मीटर भी आ सकता है, यहाँ पर सेंटीमीटर भी आ सकता है, ध्यान में रखिएगा, ठीक ना। और अगर ये पूछ लिया जाए कौन सा त्वरण का मात्रक नहीं है तो ये होगा। I hope आप लोग समझे होंगे। पहाड़ी क्षेत्रों में मृदा अपरदन को रोकने के लिए किस प्रकार की कृषि को अपनाई जाती है? तो सोपानी कृषि को अपनाई जाती है, सोपानी कृषि को अपनाई जाती है। पृथ्वी पर गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होता है? दोस्तों पृथ्वी पर गुरुत्वीय त्वरण का मान जो है ना भूमध्य रेखा पर सबसे कम होता है, ठीक ना। भूमध्य रेखा पर गुरुत्वीय त्वरण का मान सबसे कम होता है। राइबोसोम किसके लिए केंद्र स्थल है? देखो गाइस राइबोसोम को जो है ना प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है, क्योंकि ये प्रोटीन संश्लेषण का कार्य करता है। और राइबोसोम क्या है? तो कोशिका का अंग है, ठीक ना, कोशिका का ये अंग है, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया ये सब। I hope आप लोग समझे होंगे। दूरदृष्टि दोष वाली आंखें साफ साफ देख सकते हैं। देखो इस क्वेश्चन में ज्यादातर स्टूडेंट जो है ना कंफ्यूज होते हैं। गाइस इस क्वेश्चन में ज्यादातर स्टूडेंट जो है ना कंफ्यूज क्यों होते हैं? इसके नाम की वजह से। क्योंकि देखो आप पढ़ो दूरदृष्टि दोष, तो दूरदृष्टि दोष पढ़ के स्टूडेंट को ये लगता है कि यार दूरदृष्टि दोष का मतलब कि उसे दूर की दृष्टि दोष होगा, मतलब दूर की वस्तु को वो नहीं देख पाता होगा। लेकिन होता इसका उल्टा है। दूरदृष्टि दोष में व्यक्ति दूर की वस्तुओं को स्पष्ट देख पाता है लेकिन पास की वस्तुओं को नहीं देख पाता है। अगर आपसे पूछा जाए निकट दृष्टि दोष में, तो निकट दृष्टि दोष में जो है निकट की वस्तुओं को हिसाब देख पाता है लेकिन दूर की नहीं देख पाता है, उल्टा होता है। लेकिन स्टूडेंट को यहाँ पर समझने में कंफ्यूजन होता है। समझ गए होंगे आप लोग, I hope समझे होंगे। अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों कि निकट दृष्टि दोष के निवारण के लिए कौन सा लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो निकट दृष्टि दोष में अवतल लेंस और दूरदृष्टि दोष में उत्तल लेंस, ठीक ना, समझे होंगे आप लोग। इंग्लिश में मायोपिया कहते हैं निकट को और दूरदृष्टि दोष को हाइपरमेट्रोपिया कहते हैं, ठीक ना। समजात अंग, देखिए समान संरचना और उनका कार्य अलग होता है। समजात जो अंग होते हैं इनका संरचना समान होता है लेकिन कार्य अलग अलग होता है। उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में किस प्रकार का ऊर्जा का विकास होता है? तो इस यहाँ पर दोस्तों सौर ऊर्जा का विकास होता है, सौर ऊर्जा का विकास होता है उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रत्येक जीव के नामकरण की द्विपद नामक प्रणाली प्रस्तावित की, तो ये दोस्तों कार्ल लीनियस ने की थी, कार्ल लीनियस ने की थी। और इसमें कुछ क्वेश्चंस जो है मैंने प्रीवियस ईयर के भी ऐड किए हैं 2023 और 22 के, क्योंकि ज्यादातर क्वेश्चंस जो है वो आपकी एग्जाम में रिपीट हो रहे हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों। मैं फालतू के क्वेश्चंस आपको नहीं करवा रहा हूँ, इसलिए मैं लिख के ला रहा हूँ। अगर देखो मुझे करवाने का होता तो मैं दिन में 4 से 5 वीडियो अपलोड करता और बुक से मैं क्या करता, फोटो खींच के स्कैन करके आपको पढ़ाता, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है जो पूछे गए हैं वही मैं ला रहा हूँ, ठीक ना। तो प्लीज कर लो, मैं आपके फायदे के लिए कह रहा हूँ गाइस। अगर नहीं करोगे तो आप सोचो गाइस, जिन कोशिकाओं में गुणसूत्रों क्रोमोजोमों के 2 से अधिक पूर्ण सेट होते हैं उसे क्या कहा जाता है? पॉलीप्लाइड कहा जाता है। पॉलीप्लाइड, पॉलीप्टाइड नहीं, पॉलीप्लाइड, ध्यान रखिएगा, पॉलीप्टाइड वो एंजाइम होता है, पॉलीप्लाइड। आगे बढ़ते हैं, नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत क्या है? देखो जिसे रिन्यू किया जा सकता है, जो दोबारा बन सकता है, तो ये सूर्य का प्रकाश है। जैसे रात में सूर्य का प्रकाश नहीं आया फिर कल होके आ गया, ठीक ना। और जो अनवीकरणीय होता है जीवाश्म ईंधन होता है, पेट्रोल आ जाता है उसमें, केरोसिन आ जाता है, ठीक ना, उसमें और भी बहुत सारे ऐसे ऊर्जा आ जाते हैं जो कि दोबारा रिन्यू नहीं किया जा सकता, काफी काफी मतलब लाखों करोड़ों साल लग जाएगा उसका बनने में। अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत देख सकते हो आप लोग, यहाँ पर लिखा हुआ है। किस वर्ग के हेल, किस वर्ग के समूह को जो है ना हेलोजन समूह के नाम से जाना जाता है? तो वर्ग 17 के समूह को हेलोजन समूह के नाम से भी जाना जाता है। इसमें क्लोरीन, फ्लोरीन, आयोडीन, ब्रोमीन ये सभी तत्व आते हैं। ऊर्जा का लोकप्रिय मात्रक क्या है? ऊर्जा का लोकप्रिय मात्रक, कार्य का लोकप्रिय मात्रक। देखिए अगर आपसे पूछा जाए कि ऊर्जा का, कार्य का और उष्मा का ऐसा मात्रक क्या होता है, तो आपको बताना है जूल, ठीक ना। ऊर्जा, कार्य और उष्मा का ऐसा ही मात्रक होता है जूल। भारतीय जनसंघ की स्थापना किसने की? दोस्तों भारतीय जनसंघ की स्थापना श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने की थी, श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने की थी। आसियान की स्थापना कब हुई? दोस्तों आसियान की स्थापना 8 अगस्त 1967 में हुई। इसके जो है ना मुख्यालय कहाँ है? तो इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में है। आसियान की स्थापना 8 अगस्त 1967 को हुई थी। I hope आप लोग समझे होंगे। अगर आपसे पूछा जाए कि सार्क, सार्क का मुख्यालय कहाँ है, तो ये नेपाल की राजधानी काठमांडू में है। मंडल आयोग ने ओबीसी को कितने परसेंट आरक्षण की सिफारिश की? तो मंडल आयोग ने दोस्तों ओबीसी को जो है ना 27% आरक्षण देने की सिफारिश की। भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब से लागू हुआ? तो ये उन्नीस सौ से लागू हुआ। भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 से लागू हुआ। यंग इटली यूरोप नामक समाज की स्थापना किसने की? तो ये दोस्तों ग्यूसेप मैजिनी ने की। वर्ण में, वर्ण एक स्थान है वहां पर किया था। यंग इटली यूरोप नामक समाज की स्थापना ग्यूसेप मैजिनी ने की थी वर्ण में, ग्यूसेप मैजिनी ने की थी वर्ण में। भारत में पहला जल विद्युत संयंत्र कहाँ लगाया गया? तो ये दोस्तों दार्जिलिंग में लगाया गया था, ठीक ना। भारत में पहला जल विद्युत संयंत्र जो है ये दार्जिलिंग में लगाया गया था। खनिज निम्नलिखित में से किस प्रकार के चट्ट-, चट्टान के स्तरों में संग्रहित होते हैं? तो ये दोस्तों तलछटी चट्टानों में खनिज पाए जाते हैं, तलछटी चट्टानों में। प्रथम विश्व युद्ध के बाद 14 सूत्री योजना किसने प्रस्तुत की? तो ये वुड्रो विल्सन ने की थी, वुड्रो विल्सन ने। आगे बढ़ते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, वुड्रो विल्सन, ठीक ना, 14 सूत्री योजना प्रस्तुत की थी। सबसे कम ऊर्जा वाले कण किसमें होते हैं? तो ठोस में जो है सबसे कम ऊर्जा वाले कण होते हैं। कुंडलकुलम नाभिकीय ऊर्जा केंद्र भारत के किस राज्य में है? तो कुंडलकुलम जो है नाभिकीय ऊर्जा केंद्र दोस्तों तमिलनाडु राज्य में है। भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध कौन सा है? दोस्तों भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध जो है ना ये टिहरी बांध है। भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध जो है यह टिहरी बांध है। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर स्थित है? तो ये दोस्तों नर्मदा नदी पर स्थित है। सरदार सरोवर बांध जो है ये नर्मदा नदी पर स्थित है। भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? तो यह है दोस्तों बुलर झील, ठीक ना। भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील, झील जो है ये बुलर झील है, जो कि जम्मू कश्मीर में है। कौन सी एशिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की गोखुर झील है? तो ये दोस्तों अपने बिहार में है स्थित, ठीक ना। कांवर झील, कांवर झील, ठीक ना, याद रखिएगा बेगूसराय में, बेगूसराय में स्थित है कांवर झील, याद रखिएगा। लोनार झील कहाँ स्थित है? तो ये दोस्तों महाराष्ट्र में है और ये एक प्रकार का क्रेटर झील है। लोनार झील जो है ये एक प्रकार का क्रेटर झील है जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। सांभर झील कहाँ स्थित है? तो ये दोस्तों राजस्थान में स्थित है। सांभर झील राजस्थान में स्थित है। लास्ट में इंग्लिश के क्वेश्चंस करेंगे, याद रखिएगा। दाचीग्राम वन्य जीव पूछा गया क्वेश्चन है। दाचीगाम जो है, दाचीगाम वन्य जीव अभयारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में है? ये दोस्तों जम्मू कश्मीर में है। आगे बढ़ते हैं, भारत में सबसे बड़ी सिंचाई नहर कौन सी है? तो ये है इंदिरा गांधी नहर जो कि राजस्थान में है। भारत में सबसे बड़ी सिंचाई नहर पर नहर जो है ये इंदिरा गांधी नहर है जो कि राजस्थान में है। जोजिला दर्रा किस राज्य में है? तो ये दोस्तों उत्तराखंड में है। जोजिला दर्रा जो है ये उत्तराखंड में है। राज-, राज्यसभा के सदस्य के लिए न्यूनतम उम्र कितना निर्धारित किया गया है? तो राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम उम्र जो है ये पैंत-, सॉरी, ये 30 साल रखा गया है। अगर आपसे पूछा जाए कि लोकसभा सदस्य बनने के लिए न्यूनतम एज कितना निर्धारित किया गया है, तो ये 25 साल निर्धारित किया गया है। अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों कि भारत का राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम उम्र कितना निर्धारित किया गया है, तो 35 साल तीनों के लिए, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल के लिए। अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों कि देश का प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम उम्र कितना रखा, रखा गया है, तो 25 साल रखा गया है। चलिए इंग्लिश के क्वेश्चंस करते हैं। चलिए दोस्तों इंग्लिश के क्वेश्चंस करते हैं। First question, she will come to meet you as soon as dash दिल्ली। अब आपको यहाँ पर बताना है, देखो गाइस ऑप्शन मुझे याद नहीं है, देखो मैं यहाँ पर ऑप्शन अपने अकॉर्डिंग बता देता हूँ। She will come to meet you, वह मतलब आपसे मिलने आएगी जब तक you come Delhi या रीच दिल्ली। देखो कम रीच यहाँ पर मान लेते हैं ऑप्शन में। अब गाइस आप रीच ऑप्शन में मान लेते हैं, तो यहाँ पर मुझे ये बताइए कि रीच का फर्स्ट फॉर्म यूज होगा, सेकंड फॉर्म यूज होगा, ये वाला सेंटेंस आप मुझे मुझे बता दीजिए कि ये प्रेजेंट का होगा या पास्ट का होगा। तो मैंने आपको स्ट्रक्चर ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं दोस्तों। तीन प्रकार के स्ट्रक्चर से जो है आपके एग्जाम में कंडीशन सेंटेंसेस के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और ये कंडीशन सेंटेंस से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो मैं आपको शो करता हूं, देख लीजिए यहाँ पर फर्स्ट वाले जो है ना स्ट्रक्चर, ये क्या कहता है, अगर कोई सबऑर्डिनेट क्लॉज, ठीक ना, प्रेजेंट इंडेफिनिट के साथ कनेक्ट हो, कहने का मतलब यह है कि if, when, until, unless, as soon as, as long as, when, ये सारे जो कंजक्शन होते हैं ये सबऑर्डिनेट कंजक्शन कहलाते हैं और इसके साथ जो सेंटेंस कनेक्ट होगा ना वो हमारा सबऑर्डिनेट क्लॉज कहलाएगा। तो हमारा सेंटेंस क्या था, एक बार याद नहीं आ रहा मुझे, देखिएगा यही था हमारा sentence, she will come to meet you, वह आपसे मिलने आएगी जब तक आप दिल्ली पहुंचते हो या जब आप जब तक जब आप दिल्ली पहुंचोगे, दोनों अर्थ आ सकता है। तो गाइस स्ट्रक्चर हमारा पहला स्ट्रक्चर ये कहता है कि अगर दो सेंटेंस आपस में कनेक्ट हो और दोनों में से कोई एक सेंटेंस सिंपल फ्यूचर में हो तो उसके साथ जो कनेक्ट होगा ना सेंटेंस सबऑर्डिनेट कंजक्शन से जो कनेक्ट होगा सेंटेंस वो हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट में होगा, ठीक ना। तो यहाँ पर will use किया गया है, इससे अकॉर्डिंग आप पहचान सकते हो। तो यहाँ पर हमारा रीच आएगा, ठीक ना, प्रेजेंट इंडेफिनिट का मतलब यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज होगा। देख लीजिए यहाँ पर, देखिए हो सकता है, देखो ये जो सेंटेंस आप देख रहे हैं if he works hard he will get the job. अब गाइस ये जो आप सेंटेंस देख रहे हैं सिंपल फ्यूचर वाला, ये पहले भी आ सकता है और इफ के साथ जो प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस कनेक्ट है ये बाद में भी आ सकता है, तो इधर उधर मतलब हो सकता है सेंटेंस, बाकी स्ट्रक्चर का टेंस में कोई परिवर्तन नहीं आएगा, ध्यान रखिएगा पहला रूल। अब दूसरा तरीका इस सेंटेंस को समझने का है, देखिएगा इस यहाँ पर विल नहीं दे रखा होता, ठीक ना, यहाँ पर डैश दे दिया गया होता और एज सुन एज के साथ जो सेंटेंस कनेक्ट है हमारा यहाँ पर R E A C H reach लिखा होता, तब आप यहाँ पर क्या लगाते, विल लगाते सी के बाद या वुड लगाते। देखो आपको क्या करना है, दो सेंटेंस कनेक्ट होंगे तो दोनों में से किसी ना किसी एक सेंटेंस में मतलब कि मेन वर्ब यूज करके दे रखा होगा और उसी से आप पता लगा लोगे। तो अब गाइज यहाँ पर as soon as you reach Delhi, ये जो हमारा सेंटेंस ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में है, तो साफ पता चल रहा है कि उसके साथ जो कनेक्ट होगा सेंटेंस वो सिंपल फ्यूचर में होगा, तो वहां पर will use होगा। अगर यहां पर दोस्तों एज सुन एज के बाद ये जो हमारा सेंटेंस कनेक्ट है यहाँ पर वर्ब के सेकंड फॉर्म यूज हुआ होता, रिच्ड हुआ होता, तो हम यहाँ पर वुड यूज करते उसके साथ कनेक्ट सेंटेंस के स्थान पर। ये होता है रूल।
Second question, unless he takes care of his health he dash not recover. इसको हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं। अनलेस का मतलब होता है जब तक नहीं, ठीक है ना, और अनलेस के साथ जो कनेक्ट होगा ना सेंटेंस, उसमें फिर से कोई निगेटिव वर्ड, वर्ड जो है ना यूज नहीं होगा, क्योंकि अनलेस जो है निगेटिव मीनिंग देता है, ठीक ना। तो जब तक वह अपने मतलब हेल्थ की केयर नहीं करता तब तक वह रिकवर नहीं होगा, ये अर्थ आ रहा है। जब तक वह मतलब अपनी हेल्थ की केयर नहीं करता या नहीं करेगा तब तक वह ठीक नहीं होगा, ठीक ना, ये अर्थ आ रहा है। अब गाइस देखो, आप दोनों, मैंने बताया ना रूल हमारा क्या कहता है कि दो सेंटेंस कनेक्ट होंगे तो दोनों में से किसी ना किसी एक सेंटेंस में मेन वर्ब यूज करके दे रखा होगा, और उसी वर्ब के अकॉर्डिंग आप पता लगा लोगे कि जिस सेंटेंस में मेन वर्ब गायब किया गया है या हेल्पिंग वर्ब गायब किया गया है वहां पर क्या यूज होगा। तो देख लीजिए, अनलेस के बाद ही टेक्स, देख लीजिए टेक्स जो है ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, ही टेक्स केयर, ठीक है ना, और यहाँ पर मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज हुआ है, तो आपको पता लग गया कि ये वाला जो यहाँ पर है, ये जो सेंटेंस हमारा कनेक्ट है ये सिंपल फ्यूचर में होगा, क्योंकि यहाँ पर मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज हुआ है, प्रेजेंट इंडेफिनिट का है, तो यहाँ पर will use करेंगे, ठीक है ना, इस तरीके से होता है। She wants, third question, she wants to study English. इस सेंटेंस में कौन सा वर्ड्स जो है ना दोस्तों नॉन फाइनाइट वर्ब है, ये आपको बताना है। तो देखो गाइस, जो वर्ब होते हैं ना, मैं यहाँ पर प्रयोग के हिसाब से बता रहा हूं, प्रयोग के हिसाब से जो वर्ब होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं, एक होता है फाइनाइट वर्ब और दूसरा होता है नॉन फाइनाइट वर्ब। तो जो फाइनाइट वर्ब होता है ना, ये दोस्तों किसी सेंटेंस में एज अ मेन वर्ब के रूप में प्रयोग किया जाता है, फाइनाइट वर्ब। और जो नॉन फाइनाइट वर्ब होता है ना, ये कभी भी किसी सेंटेंस में एज अ मेन वर्ब के रूप में प्रयोग नहीं होता है। तो आपको बताना है जो मेन वर्ब के रूप में प्रयोग नहीं हुआ है इसमें कौन सा ऐसा वर्ब है। तो टू स्टडी जो है ये मेन वर्ब के रूप में प्रयोग नहीं हुआ है, तो ये हमारा नॉन फाइनाइट वर्ब। और ये तीन प्रकार के होते हैं। देखिए इंग्लिश का सारे टॉपिक ऑलरेडी हम कर चुके हैं, आप लोग प्लेलिस्ट में जाइएगा, ऑल क्लासेस आपको मिल जाएगा टॉपिक वाइज, इसलिए मैं इतना डिटेल में आपको यहाँ पर नहीं समझा रहा हूँ। Swimming is a swimming is a good exercise. अब इस सेंटेंस में आपको बताना है कौन सा नॉन फाइनाइट वर्ब है। तो आपको पता लग गया दोस्तों, नॉन फाइनाइट वर्ब कभी भी किसी सेंटेंस में मेन वर्ब के रूप में प्रयोग नहीं होता है। नॉन फाइनाइट वर्ब या तो सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट के रूप में प्रयोग होगा, ठीक है ना। तो देख लीजिए सब्जेक्ट के रूप में स्विमिंग यूज किया गया है। अब जो नॉन फाइनाइट वर्ब होते हैं ये तीन प्रकार के होते हैं, तो इसलिए तो यहाँ पर अलग है टू स्टडी और यहाँ पर आईएनजी में आ रहा है, तो तीनों प्रकार पता होगा जब भी तो आप बता पाओगे ना। एक होता है टू प्रीपोजिशन प्लस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ऐसे वर्ब आपको देखने को मिले और अगर ये एज अ सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट के रूप में प्रयोग किया गया हो तो समझ जाइए वो नॉन फाइनाइट वर्ब है, ठीक ना, बस मेन वर्ब के रूप में प्रयोग नहीं होना चाहिए। उसके बाद होता है जेरन, जो कि वर्ब का आईएनजी फॉर्म होता है, जैसे running, sleeping, speaking, watching, walking, ये सब होता है। तो देखो इनका यूज भी हम करते हैं जब मेन वर्ब के रूप में, जैसे मैं जो है I am running in the park, ठीक ना, I am walking in the park, तो यहाँ पर मेन वर्ब के रूप में प्रयोग किया गया है रनिंग और वॉकिंग। लेकिन मैं अगर वॉकिंग का यूज एज अ सब्जेक्ट के रूप में करूं, जैसे walking is a good exercise, तो यहाँ पर वॉकिंग जो है ना हमारा ये नॉन फाइनाइट वर्ब हो जाएगा, क्योंकि, क्योंकि यहाँ पर मैं वॉकिंग को मेन वर्ब के रूप में प्रयोग नहीं किया हूँ। और जो नॉन फाइनाइट वर्ब होते हैं या तो सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट के रूप में प्रयोग किया जाता है। और थर्ड टाइप होता है दोस्तों, वर्ब के थर्ड फॉर्म में आपको देखने को मिलेगा वो नॉन फाइनाइट वर्ब जो कि पार्टिसिपल होता है, वो भी एज अ सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट के रूप में प्रयोग होगा, मेन वर्ब के रूप में प्रयोग नहीं होगा। ही एंड हिज पेरेंट्स, देखो गाइस आपको आंख बंद करके जो है ना अगर एंड कंजक्शन के साथ दो नॉन या दो प्रोनाउन कनेक्ट हो तो आंख बंद करके यहाँ पर आपको प्लूरल हेल्पिंग वर्ब यूज करना है, या तो आर या वर यूज कर सकते हो, ठीक ना। Ram as well as his friends, अब गाइस यहाँ पर आपको कंफ्यूजन होगा। देखो गाइस एज वेल एज, बहुत सारे ऐसे अलॉन्ग विथ, बहुत सारे ऐसे कंजक्शन है जिसके साथ अगर दो नॉन या प्रोनाउन कनेक्ट है तो उसमें जो हेल्पिंग वर्ब यूज होता है ना, देख लीजिए यहाँ पर यदि दो सब्जेक्ट को as well as with, along with, together with, and not, in addition to, but besides, except, rather than, accompanied by, like, unlike, as, no, no less than, nothing but से जोड़ा जाए तो वर्ब पहले सब्जेक्ट के अनुसार प्रयोग होना चाहिए, इसके अकॉर्डिंग होगा। अगर ये सिंगुलर है तो आपको सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब यूज करना है, अगर प्लूरल होगा तो प्लूरल करना है, पास वाले के अकॉर्डिंग नहीं करना है। वहीं पर एक क्वेश्चन यहाँ इससे बनता है, इस वाले रूल से, कि यदि दो सब्जेक्ट को नाइदा नॉर आइदा और not only but also nor और नॉन बट से जोड़ा जाए तो वर्ब नजदीक वाले के अकॉर्डिंग लगता है इसमें। जैसे अगर नजदीक वाला सब्जेक्ट आपका प्लूरल है तो प्लूरल हेल्पिंग वर्ब करेंगे, अगर सिंगुलर है तो सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे। देख लीजिए यहाँ हैज किया गया, यहाँ हैव किया गया है, तो आप लोग डिफरेंस समझ सकते हो। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। देखिए आगे ना sentence neither they nor I dash coming. अब आपको बताना है यहाँ पर कौन सा हेल्पिंग वर्ब यूज होगा। तो देखो गाइस अभी हमने पढ़ा ना कि जो सेंटेंस नाइदर नोर आइदर और not only but also none but इससे जुड़ा हो तो पास वाले सब्जेक्ट अकॉर्डिंग लगाना है, तो आई के साथ एम लगा सकते हैं, ठीक ना। प्लूरल नहीं, मतलब कि आई जो है सिंगुलर सब्जेक्ट है, चाहे पास वाले सब्जेक्ट प्लूरल हो तो प्लूरल हेल्पिंग वर्ब इसके अकॉर्डिंग लगाना है, अगर सिंगुलर हो तो सिंगुलर लगाना है, ठीक ना। आई होप आप लोग समझे होंगे। देखते हैं next question, the news has surprised us. अब इसको जो है पैसिव वॉइस में चेंज करना है। तो देखो गाइस आप सभी जानते हैं जब हम पैसिव वॉइस बनाते हैं एक्टिव वॉइस को, तो पैसिव वॉइस का जो ऑब्जेक्ट होता है ना वो सब्जेक्ट के स्थान पर आ जाता है। और मैंने आपको बताया कि जब भी हम एज अ सब्जेक्ट के रूप में कोई प्रोनाउन यूज करते हैं ना तो हमारा प्रोनाउन जो है वो सब्जेक्टिव केस का यूज होता है। और यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो अस जो है ना ये वी का ऑब्जेक्टिव केस है, तो अस को आपको सब्जेक्टिव केस में चेंज करना होगा क्योंकि हम यहाँ पर एज अ सब्जेक्ट के रूप में प्रयोग करेंगे। तो हमने वी में चेंज कर दिया, ये हमारा सही हो गया। अब वी के अकॉर्डिंग जो है ना आपको।